एपिसोड 31 पेशकश मीरे कारवां। दो पुलिस वाले राइफलें ताने राहदारी में खड़े रहे और बाकी दो वहां से हट गए। मैंने ऑफिसर को धक्का देकर एक तरफ गिरा दिया। शोभा भी बेसुध पड़ी थी और धन्नो ये सब कुछ देखकर वहशत ज़दा सी हो गई और फिर दूसरे ही लम्हे वो मुझसे लिपट गई। मैंने उसके कंधा थपथपाता हुआ शोभा के करीब आ गया। मैं तुम दोनों से बहुत शर्मिंदा हूँ, मैंने बारी बारी दोनों को दे, देखते हुए कहा। तुम लोगों को मेरी वजह से ये तशद्दुद बर्दाश्त करना पड़ा। अगर तुम लोग शुरू में ही आगे एक लफ्ज मत बोलना हिम्मत सिंह। शोभा ने मेरी बात काट दी। ये सब कुछ हमने सिर्फ तुम्हारे लिए नहीं, सच्चाई की लाज रखने के लिए बर्दाश्त किया है। हमारी जान भी चली जाए तो हमें परवाह नहीं होगी। काश दूसरे लोग भी इस अंदाज में सोचने। मैंने गहरा सांस लेते हुए कहा और पुलिस ऑफिसर की तरफ देखने लगा जो एक तरफ पड़ा गहरे गहरे सांस ले रहा था। मैं धन्नो और शोभा से बातें करने लगा कि ऑफिसर ने दरवाजे की तरफ छलांग लगा दी। मैंने दरवाजे को बोलेट लगा दिया था। ऑफिसर का एक हाथ दरवाजे के रुख पर था और दूसरा हाथ में बोलेट खींचने की कोशिश कर रहा था। मैं अपनी जगह से उछलकर उसके ऊपर जा गिरा और दूसरे हाथ से उसके सर पर घोंसे मारने लगा। ये ऑफिसर इस वक्त हम तीनों की जिंदगियों की जमानत था। अगर ये हमारे हाथ से निकल जाता तो फिर ये पुलिस वाले भेड़ियों की तरह हम पर टूट पड़े और फिर हमें जिंदा नहीं छोड़ते। राहदारी में खड़े हुए पुलिस वाले भी दौड़कर दरवाजे के करीब पहुंच गए। एक ने मेरी तरफ राइफल तान ली। छोड़ दो इसे वरना गोली मार दूंगा। वो चीखा, तुम्हारी गोली मुझे कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगी। अगर अगर लेकिन तुम्हारे ऑफिसर के जिस्म में सुराख हो जाएगा। मैंने चीख कर जवाब दिया, पीछे हट जाओ वरना तुम्हारी गोली चलाने से पहले इसकी गर्दन तोड़ दूंगा। पुलिस वाले ने राइफल नीचे कर ली। ऑफिसर अब उनके दोनों हाथ उस, उसके दोनों हाथ दरवाजे की सुलाहों पर थे और उसने सुलाहों को पकड़ रखा था। मैंने एक हाथ उसकी गर्दन पर लपेट रखा था और दूसरे हाथ उसकी बगल के नीचे घोंसे मारने लगा। सुलाहों पर उसकी गिरफ्त ढीली पड़ गई। मैं उसे घसीटता हुआ दरवाजे से दूर ले गया और फर्श पर पटक दिया। धन्नो ने लपक कर उसके सर के बाल नोच लिए और उसे जोरदार झटके लग, देने लगी। यही है वो चीही, इसी बदमाश ने मुझे मारा था। मैंने धन्नो को पकड़कर अलग कर दिया। मैं जानता था कि उस पर जुनून तारी हो गया तो इस ऑफिसर को बचाना मुश्किल हो जाएगा। इस दौरान में एक और सब इंस्पेक्टर भी दरवाजे के सामने पहुंच गया। तुम लोग अपने हक में बहुत ही बुरा कर रहे हो, उसने मेरी तरफ देखते हुए कहा। बेहतर है कि हमारे ऑफिसर को छोड़ दो, मैं वादा करता हूं कि तुम्हारे साथ नरमी का सलूक किया जाएगा। मैंने तुम लोगों को आधे एक घंटे का वक्त दिया है, मैंने जवाब दिया। अगर इंस्पेक्टर brindra और दूसरे आला पुलिस ऑफिसर यहां नहीं पहुंचे तो तुम्हारे इस ऑफिसर के जीवन का इख्तिताम हो जाएगा।
इंस्पेक्टर ब्रिंद्रा हेडक्वार्टर में नहीं है और वो अपने घर में भी नहीं है। हम उससे राब्ता करने की कोशिश कर रहे हैं और उस तक हमारा पैगाम पहुंचने में देर भी लग सकती है। सब इंस्पेक्टर ने कहा, कोशिश करो कि आधे घंटे के अंदर अंदर उससे राब्ता हो जाए। मैंने कहा, सब इंस्पेक्टर फौरन वापस चला गया, वक्त गुजरता रहा। सब इंस्पेक्टर हर आधे घंटे के बाद हमें आके सूरत हाल से आगाह कर रहा था कि अब भी तक इंस्पेक्टर ब्रिंद्रा से राब्ता नहीं हो सका। और फिर तीन बजे के करीब इंस्पेक्टर ब्रिंद्रा और दो ऑफिसर्स के साथ दरवाजे के साथ नमूदार हुआ। वो तीनों अंदर आ गए। हमारी हालत देखकर वो उछल पड़ा। मुझे नहीं मालूम पुलिस वालों ने क्या बताया होगा, लेकिन मेरी कहानी बहरहाल उनसे मुख्तलिफ थी। इस दौरान में थाने में खलबली सी मच गई। पुलिस कमिश्नर और चंद और आला अफसरान भी वहां पहुंच गए थे। अब सूरत हाल बिल्कुल पलट गई थी। मैंने पिछले तीन चार महीनों के दौरान में चंद खतरनाक मुजरों की बेखनी करके हुकूमत पर जो एहसान किया था और आला हकाम को ये बात बिल्कुल पसंद नहीं आई थी कि मेरे एहसानात का बदला इस तरह चुकाया जाए। हम तीन दिन तक गैर कानूनी तौर पर हिरासत में रखकर हम पर तशद्दुद किया गया था। हमारे खिलाफ अभी तक कोई रिपोर्ट तक दर्ज नहीं हुई थी। रिपोर्ट दर्ज होने की सूरत में भी कानूनी तौर पर मुझे रात भर इस थाने में नहीं रखा जा सकता था। ऑफिसर समेत कई अहलकारों को मुअत्तल करके हम पर तशद्दुद के इल्ज़ाम में हिरासत में ले लिया गया था। हमारे बयानात भी कलम बंद करने के बाद हम तीनों को भी पुलिस की निगरानी में अस्पताल भेज दिया गया। इस वक्त सुबह होने वाली थी। मुझे धन्नो और शोभा से अलग कमरे में रखा गया था। मेरे जख्मों की मरहम पट्टी के बाद मुझे एक इंजेक्शन भी लगा दिया गया। इस वक्त मुझ पर गनूदगी सी तारी थी। मेरे बेड के करीब रखी हुई कुर्सी पर नर्स उठकर खिड़की के सामने चलेगी। उसने खिड़की पर पड़ा हुआ पर्दा, हरे रंग का दबीज पर्दा एक तरफ सरका दिया। ताज़ा हवा का झोंका कमरे में दर आया। नर्स कुछ देर खिड़की के सामने खड़ी बाहर देखती रही। फिर वो मुड़कर मेरी तरफ देखने लगी। उसकी सूरत देखकर मैं चौंक गया। वो नर्स नहीं थी, नीलगिरी थी। उसका बारीक लिबास हवा के झोंकों से लहरा रहा था। उसका चेहरा धुंधलाया हुआ था। उसे देखकर लगता था जैसे वो बरसों की बीमार हो। मुझे अफसोस है वजदान, मैं तुम्हारे सामने खड़ी हो गई। तुम पर इतने कष्ट हुए, तशद्दुद हुआ, मगर मैं तुम्हारे लिए कोई मदद नहीं कर सकी। तुम्हें हुआ क्या है नीलगिरी? मैंने उसकी माजरत को नजरअंदाज करते हुए कहा, तुम्हारा चेहरा क्यों धुंधलाया हुआ है? बीमार क्यों लग रही हो? हाँ, उसे गहरा सांस लेते हुए जवाब दिया, गौतम बोस ने जॉब शुरू कर रखा है। उसने मेरे गिर्द हिसार कायम कर दिया था ताकि मैं तुम्हारी मदद के लिए ना आ सकूं। इसी वजह से मुझे वहां से हटने का मौका नहीं मिल सका था, लेकिन जैसे ही मुझे हटने का मौका मिल गया तो मैं हिसार तोड़कर निकल आई। मेरे पास ज्यादा वक्त नहीं है, तुम्हें हर कीमत पर गौतम बोस का जाप तोड़ना होगा। क्या तुमसे बड़ी शक्ति भी कोई है जो तुम्हें अपने हिसार का पाबंद कर सके? मैंने पूछा।
इस दुनिया में बड़ी पुरसरार कुव्वतें हैं, वजदान। नीलगिरी बोली, मैं सबसे बड़ी शक्ति हूँ, लेकिन बाज़ कुव्वतें ऐसी हैं जो मेरे लिए कुछ मुश्किलात पैदा कर सकती हैं। और गौतम बोस इन कुव्वतों से मुझे उलझाकर वो अपना जॉब पूरा करना चाहता है, जिससे वो मुझे अपने कब्जे में कर लेगा। तुम्हें इस जॉब को मुकम्मल करने से रोकना होगा। वो कहाँ है? मैंने पूछा। नीलगिरी के गार में, जहाँ बुद्धा की एक कदीम और वीरान इबादत गाह है, और सुनो, वो बात करते करते रुक गई। उसकी आवाज़ न सिर्फ़ धीमी हो रही थी, बल्कि चेहरा मजीद धुंधला रहा था। तुम्हारे ये खिलाफ ये साजिश भी उसी ने की। वो अपनी कुव्वतों से काम ले रहा है। मायामती का बाप भी इस साजिश में शरीक है। तुमने थाने में अपने अंदर की शक्ति से काम लेकर सूरत हाल को वक्ती तौर पर बदल दिया है, लेकिन खतरा भी टला नहीं। तरपिंदर फरार हो गया तो तुम फिर जाल में फंस जाओगे। इस सूरत हाल से तो मैं निबट लूँगा नीलगिरी। मैंने कहा, मुझे ये बताओ कि नीलगिरी में बुद्धा की वो इबादत गाह कहाँ पर है? वो वो नीलगिरी की आवाज़ कुछ और डूब सी गई थी। उसका चेहरा बिल्कुल दंदला गया था। मैं मैं जा रही हूँ, फिर आऊँगी। तुम अपने अंदर की शक्ति से काम। नीलगिरी की आवाज़ भी अब सुनाई नहीं दे रही थी। उसका चेहरा भी निहायत दबीज धुंध में छुप गया था और वो मेरे ऊपर झुक गई। मुझे अपनी पेशानी पर उसके तपते हुए होंठों का लम्स महसूस हुआ। मैंने झट से आँखें खोल दी। मैं जैसे अचानक ही नींद से जागा था। वो नर्स मेरे ऊपर झुकी हुई थी और उसके होंठ मेरी पेशानी पर सख्त थे। मुझे हरकत करते देखकर वो एक झटके से सीधी हो गई, फिर खुद जलसी हो गई। उसके चेहरे पर नदामत के तासरात ऊपर आए। तो, तो तुम मेरे होंठों से बेइख्तियार निकला। वो वो कहाँ गई? कौन? नर्स ने नदामत भरे लहजे में कहा, यहाँ तो मेरे अलावा और कोई नहीं है। मैं अकेली हूँ और मुझे अफसोस है, मैं दरअसल कोई बात नहीं। मैं उसे मजीद शर्मिंदगी से बचा लिया। मुझे पानी पिलाओ, मेरा हल खुश हो रहा है। नर्स लपक कर पानी ले आई। उसने एक हाथ से मुझे सहारा देकर बैठाया और दूसरे हाथ में पकड़ा हुआ गिलास मेरे होंठों से लगा दिया। मेरा हलक वाकई खुश्क हो रहा था, जैसे उसमें रेत भर दी गई हो। मैं एक ही सांस में सारा गिलास पी गया। नर्स ने मुझे दोबारा लटा दिया और बेड के करीब पड़ी हुई कुर्सी पर बैठकर अजीब सी नज़रों से मेरी तरफ़ देखने लगी। कुछ देर पहले मुझे बहुत शिद्दत से नींद आ रही थी, लेकिन अब नींद गायब हो चुकी थी। उस नर्स जिसका नाम मीनाक्षी था, वो हिंदू थी। अस्पताल में मायामती के कत्ल की खबर उसी रोज पहुँच गई थी। माया मायामती बहुत ही अच्छी लड़की थी। अस्पताल के तमाम लोगों के साथ उसके ताल्लुकात बड़े ही खुशगवार थे। सबको उसकी मौत का दुख था। सुना है मायामती के कत्ल में तुम्हारा नाम लिया जा रहा है, मीनाक्षी कह रही थी, लेकिन अस्पताल वालों में से किसी को इस बात का यकीन नहीं आ रहा। मायामती मेरी बहुत ही अच्छी दोस्त थी। मैंने जवाब दिया, उसके कत्ल में मेरा हाथ नहीं है। कातिल जो कोई भी है जल्द ही पकड़ा जाएगा। और हाँ, क्या तुम पुलिस हेडक्वार्टर में इंस्पेक्टर ब्रिंद्रा से राब्ता कर सकती हो? उसे कहो कि मैं फौरी तौर पर उससे मिलना चाहता हूँ, इमरजेंसी है।
मीनाक्षी ने घड़ी देखी, सात बज रहे थे। ठीक है, मैं अभी उस फ़ोन पर उससे राब्ता करने की कोशिश करती हूँ। ये कहकर वो बाहर चली गई। उसकी वापसी तकरीबन पंद्रह मिनट बाद हुई। उसने इंस्पेक्टर brindra से उसके घर पर राब्ता किया था और उसे पैगाम दे दिया था, वो एक घंटे में यहाँ पहुँच जाएगा। आठ बजे मीनाक्षी की ड्यूटी खत्म होगी, फिर वो दूसरी नर्स को ड्यूटी सुपुर्द करके चलेगी। इंस्पेक्टर brindra साढ़े नौ बजे के करीब मेरे कमरे में आया। वो मेरे बेड के करीब खड़ा मेरी हैरियत दरियाफ्त कर रहा था और फिर कुर्सी पर बैठ गया। मुझे तुम्हारा पैगाम मिला था, कोई खास बात? उसे मेरी तरफ देखा। मैंने उसे दरपिंदर के बारे में बता दिया। मुझे शुबा है कि वो इस साजिश में उसका हाथ हो सकता है। इस शक की कोई वजह? उसे पूछा। बहुत सी वजूहात हैं, मैंने जवाब दिया, लेकिन क्या इतना काफ़ी नहीं होगा कि उसे भी शाम तफ्तीश कर लिया जाए? मेरे सामने बहुत सी ऐसी मिसालें मौजूद हैं कि पुलिस को गलत रास्ते पर डालने के लिए। मैं तुम्हारी बात समझ रहा हूँ, उसने कहा। ये टास्क एक और ऑफिसर को दे दिया गया है। मैं अभी दफ्तर जाकर उससे राब्ता करूंगा। वैसे तुम इत्मीनान रखो, मुझे यकीन है कि तुम बेगुनाह हो। सच्चाई एक ऐसी कुव्वत है जो तुम्हारी बेगुनाही पर कोई आंच नहीं आने देगी। अच्छा, मैं अब चलता हूं, तुमसे फिर राब्ता करूंगा। इंस्पेक्टर brindra के जाने के बाद मैं देर तक दरपिंदर के बारे में सोचता रहा। वो मायामती का बाप था और नीलगिरी ने कहा था कि वो मेरे खिलाफ इस साजिश में शरीक था। तो मायामती को दरपिंदर ने कत्ल किया था या उसके कत्ल को उसके कत्ल में कोई और शामिल था? एक बाप अपनी बेटी को कैसे कत्ल करवा सकता है? मेरा जहन बुरी तरह उलझ गया था, लेकिन जाहिर है दरपिंदर पर शुबा नीलगिरी ने जो जाहिर किया था, नीलगिरी गलत बात नहीं बता सकती थी। नीलगिरी की बात बातों ने मुझे बहुत परेशान कर दिया था। वो खुद भी बहुत बड़ी शक्ति थी, लेकिन उसके कहने के मुताबिक गौतम बोस ने उसे किसी पुरसरार हिसार में कैद कर रखा था और गौतम बोस ने कोई ऐसा जाप शुरू कर रखा था जिससे कामयाबी से वो नीलगिरी पर काबिज हो सकता था और नीलगिरी परेशान थी। वो किसी ऐसे शख्स के कब्जे में नहीं जाना चाहती थी जो उसके जरिए दुनिया को तबाही की तरफ धकेल दे। वो मेरे जरिए गौतम बोस के इस जाप से रोकना चाहती थी। गौतम बोस नीलगिरी के baraf posh पहाड़ में वाक़ बुद्धा की किसी कदीम इबादत गाह में था और इस इबादत गाह का पता बनाने बताने से पहले ही नीलगिरी की आवाज़ डूब गई थी और उसका चेहरा दबीज धुंध में छुप गया था और वो मेरी निगाहों से ओझल हो गई थी। मैं जैसे जैसे सोचता रहा मेरी बेचैनी बढ़ती रही। मुझे नीलगिरी जैसी शक्ति को अपने कब्जे में करने का कोई शौक नहीं था, लेकिन उसे गौतम बोस जैसे शख्स से कब्जे में जाने से रोकना भी बहुत ज़रूरी था। गौतम बोस और पंडित देराज के बारे में बहुत कुछ मैं जान चुका था। वो दोनों निहायत ही गंदी फितरत के मालिक थे और मैं जानता था कि अगर नीलगिरी जैसी शक्ति उनके कब्जे में चलेगी तो ये वाकई दुनिया को तबाही के दिखाने में धकेल देंगे। गो गौतम बोस को जाप में कैसे रोका जाए? ये कैसे मालूम होगा कि वो इबादत का कहाँ है जहां गौतम बोस छुपा बैठा है? मैं रात भर जागा हुआ था, मेरे बदन का जोड़ जोड़ दुख रहा था। फिर बिलाहिर नींद ने मुझे दबोच लिया।
जब मैं जागा तो दोपहर हो चुकी थी। खाने का वक्त गुजर चुका था। नर्स ने मेरा हाथ मुँह धुलाकर मुझे बेड की पुश्त से टेक लगाकर बिठा दिया और मेरे लिए चाय ले आई। चाय के साथ सैंडविच भी थे। उसे पहले मुझे सैंडविच खिलाया, फिर अपने हाथ से चाय पिलाने लगी। धनो और शोभा कैसी हैं? मैंने चाय का घूंट लेते हुए कहा। उनके बारे में परेशान मत हो। नर्स ने जवाब दिया, उनकी बहुत अच्छी तरह देखभाल हो रही है और वो भी दो चार रोज में अच्छी हो जाएँगी। चाय पीने के थोड़ी ही देर के बाद मैं फिर सो गया। इस मरतबा आँख खुली तो रात के नौ बज रहे थे। सुबह वाली नर्स जा चुकी थी और उसकी जगह मीनाक्षी ने ले ली थी। इंस्पेक्टर ब्रिंद्रा तो नहीं आया था? मैंने पूछा। मैंने सुबह से तुम्हारा पैगाम तो दे दिया था। उसने कहा था कि एक घंटे तक आ जाएगा। क्या वो अभी तक नहीं आया? मीनाक्षी बोली। मैं सुबह की नहीं, मैं अब की बात कर रहा हूँ। मैंने कहा, ओ, मीनाक्षी ने गहरा सांस लेते हुए कहा, मेरे होते हुए तो अभी तक नहीं आया। वो चंद लम्हों के लिए खामोश हो गई। फिर बोली, तुम्हारे लिए खाना आ गया है, मैं अपने हाथ से खिला दूँ तुम्हें? मैंने असबात में गर्दन हिला दी। मीनाक्षी ने मुझे सहारा देकर बिठा दिया और अपने हाथ से खाना खिलाने लगी। इस दौरान में इंस्पेक्टर ब्रिंद्रा भी आ गया। उसके साथ एक और ऑफिसर भी था। तुम्हारा शुबा दुरुस्त निकला। ब्रिंद्रा ने बेड के करीब बैठकर मेरी तरफ़ देखते हुए बोला, ये इंस्पेक्टर रघुनाथ है, इस केस का इंचार्ज। तुम किस शक की बात कर रहे हो? मैंने पूछा। मैं दरपिंदर की बात कर रहा हूँ। इंस्पेक्टर ब्रिंद्रा ने आते हुए जवाब दिया, दरपिंदर को आज दोपहर के वक्त हिरासत में ले लिया गया था। उसने अपने जुर्म का इतराफ कर लिया है। क्या मतलब? मुझे सीने में सांस रुकता हुआ महसूस होने लगा। क्या मायामती को उसी ने कत्ल किया है? नहीं। ब्रिंद्रा ने नफी में सर हिला दिया। वो कातिल नहीं है, लेकिन तुम्हारे खिलाफ जो साजिश की गई थी, इसमें वो भी शरीक था। वो चंद लम्हों को खामोश हुआ, फिर तफसील से बताने लगा। ब्रिंद्रा के कहने के मुताबिक ये साजिश दरअसल नागपाल की थी। मेरी वजह से उसके सारे मंसूबे हाक में मिल गए थे और उसके कई आदमी मारे गए थे। मेरे यहाँ आने से पहले खटमंडू पर उसी का राज था। वो यहाँ का बेताज बादशाह था। उसके एक इशारे पर पूरा शहर बंद हो जाता था और आला तरीन पुलिस ऑफिसर्स दीगर सरकारी ओहदेदार और मंत्री भी कभी उसके सामने सर झुकाकर खड़े होते थे। लेकिन मेरे आने के बाद उसका राजपाट खत्म हो गया था। अब वो सबसे ज़्यादा मतलूब मुजरिम बन चुका था और अपनी जान बचाने के लिए भागा फिर रहा था, लेकिन उसे कहीं पनाह नहीं मिल रही थी। ऐसी सूरत में वो मुझे किस तरह माफ़ कर सकता था? बार बार की कोशिश के बावजूद वो मुझ पर हाथ डालने में कामयाब नहीं हो सका था। ताहम मेरे साथियों को नुकसान पहुँचाने का कोई मौका उसने हाथ से जाने नहीं दिया। नागपाल जानता था कि मायामती मेरी दोस्त रह चुकी है। उसने मुझे फंसाने के लिए साजिश तैयार की थी। मायामती के गाँव से एक आदमी को उसने कुछ रकम का लालच देकर मायामती के पास भेज दिया और उसके बाप के मरने की इतला दी और उसकी माँ के जख्मी होने की इतला। दूसरी तरफ़ उसने किसी बहाने से उसके बाप को भी खटमंडे की तरफ़ रवाना होने पर मजबूर कर दिया। नागपाल के आदमी खटमंडू से साठ किलोमीटर दूर ढोलो घाट नामी कस्बे में मौजूद थे। उन्होंने पहले तो मायामती को यह कहकर बस से उतार दिया कि उसे बाप के मरने की झूठी इतला दी गई है। उसका बाप ज़िंदा है और इस वक्त वो डोलो घाट में मौजूद है। मायामती को बस से उतार कर कस्बे के बाहर एक वीरान इमारत में ले जाया गया, जहाँ नागपाल नागपाल के आदमी उसकी इज़्ज़त पर हमला करते रहे। और जब मायामती के बाप अपने गाँव से खटमंडो जाते हुए डोलो घाट पहुँचा तो उसे भी बस से उतार कर उस वीरान इमारत में पहुँचा दिया गया। उसके साथ गाँव के चंद आदमी और भी थे। उन सबको एक कमरे में बंद कर दिया गया और फिर दरपिंदर को उस कमरे में पहुँचा दिया गया, जहाँ उसकी बेटी थी। दरपिंदर को अलग से ले जाकर मंसूबे से आगाह कर दिया गया और उसे बताया गया कि उसे क्या करना है। उसे ये भी धमकी दी गई कि अब तक तो उसकी बेटी की इज़्ज़त ही गई है। इनकार की सूरत में उसकी बेटी की जान से भी उसे हाथ धोने पड़ेंगे। बेटी को बचाने के लिए दरपिंदर उनके मंसूबे पर अमल करने को तैयार हो गया और उसे उसके साथियों समेत रात तीन बजे के करीब खटमंडो पहुँचा दिया गया और दरपिंदर ने मुझ पर इल्ज़ाम लगाकर मुझे पुलिस के हवाले कर दिया था। थाने के इंचार्ज की जेब भी गर्म कर दी गई और उसे मेरी बात पर कान ही नहीं धरे और मुझ पर तशद्दुद शुरू कर दिया गया। अगले रोज ढोलो घाट से मायामती की लाश मिली। दरपिंदर ने अस्पताल में लाश की शनाख्त कर ली और उस वक्त नागपाल के दो आदमी भी अस्पताल से मौजूद थे। उन्होंने धमकी दी कि अगर हकीकत दरपिंदर की ज़ुबान पर आई तो उसे ना सिर्फ़ उसे बल्कि उसके गाँव में उसकी बीवी को भी कत्ल कर दिया जाएगा। दरपिंदर अपनी और बीवी की जान के खौफ से खामोश रहा और कत्ल का इल्ज़ाम मुझ पर आयद कर दिया गया। पुलिस ऑफिसर धन्नू शोभा और मुझसे एतराफ़ जुर्म करवाना चाहते थे, लेकिन हम तीनों तशद्दुद बर्दाश्त करते रहे, लेकिन हमने झूठा एतराफ़ जुर्म नहीं किया था। आज दोपहर दरपिंदर को हिरासत में ले लिया गया और दो चार हाथ पड़ने पर ही उसे सारी कहानी पुलिस को सुना दी। नागपाल का एक आदमी भी हिरासत में ले लिया गया था, जो दरपिंदर की मदद कर रहा था और उसकी निगरानी भी। उसने भी सब कुछ उगल दिया और उसके कहने के मुताबिक उस रात मायामती ने नागपाल के आदमियों की हिरासत से फरार होने की कोशिश की थी, जिस पर उसे बेदर्दी से मौत के घाट उतारकर लाश वीराने में फेंक दी गई। लाश दरियाफ्त होने के बाद मुझ पर कत्ल का इल्ज़ाम आयद कर दिया गया। दरपिंदर और नागपाल के आदमी की गिरफ्तारी और इन बातों से मेरी पोजीशन वाज़ेह हो गई थी और इसके लिए दरपिंदर और नागपाल के आदमी का नहीं, बल्कि मैं नीलगिरी का शुक्रगुजार था, जिसने आज सुबह सवेरे मुझे दरपिंदर के बारे में बताकर मुझे खबरदार किया था। बहरहाल मुझे मायामती की मौत का बहुत ही ज़्यादा अफसोस और दुख था। वो बहुत ही अच्छी लड़की थी। इस मरतबा मुझे तीन चार रोज से ज़्यादा अस्पताल में नहीं रहना पड़ा। धन और शोभा भी संभल चुकी थी। हम तीनों को एक ही रोज में अस्पताल से फारिग कर दिया गया। इंस्पेक्टर ब्रिंद्रा हमें थानकोट के इस मकान में ले आया, जहाँ शुरू में मुझे और बमला को लाया गया था। इस वक्त इस मकान में इंस्पेक्टर ब्रिंद्रा की एक दोस्त रहा करती थी। उसे मेरी और बमला की बहुत ज़्यादा खिदमत की थी और एक रात जब देशमुख और उसके आदमी ने इस मकान पर हमला किया तो बेचारी मारी गई।
यहाँ हमें एक उधेड़ उम्र नेपाली हाथमा भी दे दी गई। वो पुलिस के दो सादा पोश भी मुस्तकिल तौर पर यहाँ तैनात कर दिए गए। धन्नो को मैंने एक बार फिर समझाने की कोशिश की थी कि वो बुद्ध नीलकंठ मंदिर में चली जाए, वहाँ भिक्षु और उसके बीवी बच्चे हैं और उसका ख्याल रखेंगे। मगर धन्नो किसी तरह मेरा साथ छोड़ने को तैयार नहीं थी। यहाँ मैं ज़्यादातर नीलगिरी और गौतम बोस के बारे में सोचता रहा। गौतम बोस नीलगिरी की बर्फ़ चोटियों में किसी गार के अंदर जाप में मसरूफ था और नीलगिरी नीलगिरी शायद फिर किसी हिसार में खो गई थी और कैद हो गई थी। पिछली मुलाकात पर उसने बुद्धा की उस कदीम इबादत गाह का पता नहीं मैं पूछ सका था। ये कहना बेहतर होगा कि वो बता नहीं सकी थी। उस इबादत गाह का पता मालूम होना बहुत ज़रूरी था। उस रोज़ नीलगिरी ने एक बार फिर मुझे अपने अंदर की शक्ति याद दिलाई थी। हो सकता है कि गौतम बोस का चेला पंडित दिराज मेरे खिलाफ अब भी सरगर्म अमल हो, मगर मेरे अंदर की वो शक्ति मुझे उसके शर से बचाए हुई थी। मैंने ऋषिकेश में शुरू किए जाने वाला अपना वो अमल योगा की एक कठिन और खतरनाक मशक, बारे आतिशी का रियाज मुकम्मल नहीं किया था और सच्चे दिल और खरी नीयत से जो थोड़ी बहुत रियाजत की थी, उसे नीलगिरी मेरी तरफ़ माइल हुई थी। अब मुझे फुर्सत थी, इसलिए मैंने वो रियाज जारी रखने का फैसला कर लिया। दिन में जब भी मुझे मौका मिलता, मैं थोड़ी बहुत मशक कर लेता, ताहम आधी रात के बाद धन्नो और शोभा सो जाती तो मैं मकान की छत पर चला जाता। यहाँ मैंने एक कोने में एक जगह मुंतखब कर ली थी। मैं सुबह की रोशनी फैलने तक यहाँ महसूस आसन बनाता और अपनी रियाजत में मशगूल रहता। पहले एक दो रोज मुझे इस तरह बैठने में तकलीफ़ हुई, क्योंकि मैंने बहुत अरसे से ये मशक शुरू की थी, लेकिन फिर तकलीफ़ का वो एहसास भी जाता रहा। पंद्रह रोज बाद ही मैंने अपने आप में एक नई तवानाई महसूस करने लगा। एक हफ़्ता गुजर गया। वो रात का आखिरी पहर था। मैं आँखें बंद की अपनी मशक पर बैठा हुआ था कि अचानक यूँ लगा, मेरी आँखों के सामने रोशनी कूंदा सा लपका गया हो। मैंने आँखें खोल दी। रात बेहद तारीख थी। ताम आसमान पर चमकते हुए सितारे दिखाई दे रहे थे। मेरी नज़र सामने बहुत दूर पहाड़ की बर्फ़ पोश चोटी पर मरकूज थी। अचानक स्याह बादल का एक टुकड़ा पहाड़ी चोटी के अकब से नमूदार हुआ और फिर बतदरीज फैलता हुआ आगे बढ़ने लगा। इस अबरपारे के अंदर बिजली के कूंदे भी लपक रहे थे। स्याह बादल का वो टुकड़ा फैलता जा रहा था और मुझे लग रहा था जैसे बारिश और आंधी का बहुत ज़बरदस्त तूफ़ान आने वाला है। तूफ़ान के आसार अगरचे नुमाया थे, लेकिन मेरे जहन में एक लम्हे को भी ये ख्याल नहीं आया था कि मैं यहाँ से उठकर नीचे चला जाऊँ। स्याह बादल का वो टुकड़ा मजीद फैल गया और हैरत की बात यह है कि उस एक टुकड़े के सिवा आसमान पर कहीं कोई और बादल दिखाई नहीं दे रहा था। अचानक उस मुहीब स्याह बादल के अकब में एक और चीज़ नमूदार हुई। उसे देखकर मैं चौंक गया। वो रुई के गाले की तरह सफ़ेद बादल का एक टुकड़ा था। सफ़ेद बादल का ये टुकड़ा भी बर्फ़ पोश चोटी के अकब से बरामद हुआ था और उसका हुज्जम चंद फुट से ज़्यादा नहीं था। मैं इस सफ़ेद अबर पारे को देखता रहा, न जाने मुझे ये क्यों एहसास हो रहा था कि सफ़ेद बादल का वो टुकड़ा आगे आना चाहता है, मगर स्याह बादल ने उसे आगे आने से रोक रखा था। सफ़ेद बादल का वो टुकड़ा अपना रास्ता बनाने की कोशिश करता हुआ आगे बढ़ता रहा। मैं इस वक्त अपने आप में अजीब सी कैफियत महसूस कर रहा था।
मेरे अंदर कोई अनजाना सा एहसास करवटे ले रहा था। अचानक फजा घनघरज की आवाज़ से गूंज उठी। स्याह बादल समुद्र में उठने वाली मुहीब लहरों की तरह पलट पलट कर सफ़ेद बादल के टुकड़े को अपनी लपेट में लेने की कोशिश कर रहा था और वो सफ़ेद अबर पारा बिजली के कोंदों की तरह लपक लपक कर अपने आप को बचाने की कोशिश कर रहा था। अजीब सूरत हाल थी। लगता था जैसे आसमान पर दो मुहीब कुव्वतों में जंग छिड़ गई हो। बिजली की कड़क और बादलों की घन गरज दहशत सी तारी कर रही थी। मुझे न जाने ये एहसास क्यों हो रहा था कि ये बादल आपस में नहीं टकरा रहे, बल्कि नेकी और बद्दी की कुव्वतें आपस में मुतसादम हो रही हैं। मैंने अपने तौर पर यह तय कर लिया था कि स्याह रंग का मुहीब बादल बदी की अलामत था और छोटा सा सफ़ेद अबर पारा नेकी का मजर था और नेकी और अबी की अब्दी की नेकी और बदी की इन दोनों कुव्वतों में आसमान की वसतों पर ज़बरदस्त जंग हो रही थी और वो सफ़ेद अबर पारा हुज्जम में अगरचे स्याह बादल से बहुत ही छोटा था, लेकिन मैं जानता था कि इस जंग में फताह बिलाहिर उसी की होगी। नेकी चाहे कितनी ही छोटी हो, बदी की बड़ी से बड़ी कुव्वत पर हावी हो जाती है। इन दोनों कुव्वतों की जंग बड़ी ही खौफनाक सूरत हाल इख्तियार कर गई थी। वसी आसमान मैदान जंग बना हुआ था और गनगरज और बिजली के कड़ाकों से फजा दहल रही थी। वो छोटा सा सफ़ेद अबर पारा बार बार पलट कर हमले कर रहा था। वो एक दर से हमलावर होता और स्याह बादल में सुराख करता हुआ दूसरी तरफ़ निकल जाता। मुहीब स्याह बादल टुकड़े टुकड़े होने लगा और वो बिखर रहा था, लेकिन कुछ ही देर के बाद वो बिखरे हुए टुकड़े दोबारा मुत्तहिद होने लगते और इस वक्त वो मेरे सर के ऐन ऊपर थे। मैं पूरे इन्हमाक से ये जंग देख रहा था। कुछ देर पहले स्याह बादल को baraf posh चोटी से बुलंद होते देखकर मेरे जहन में तूफ़ान का जो ख्याल उभरा था वो दुरुस्त साबित हुआ। तेज हवा के साथ मूसलाधार बारिश शुरू हो गई थी, जिसमें बतदरीज शिद्दत आती चलेगी। बाद बरा के उस खौफनाक तूफ़ान ने कायनात को लपेट में ले लिया। दर दीवार दहल कर रह गए। हर चीज़ हंसो हशाक की तरह उड़ती हुई नज़र आने लगी। बड़े बड़े दरख्त जड़ों से उखड़कर कागज़ के पुर्जों की तरह हवा में उड़ रहे थे। मैं अपनी जगह पर बैठा रहा। हवा के तूफानी झक्कड़ मुझे धकेल रहे थे, लेकिन मैं अपनी जगह से एक इंच भी नहीं हिला। कोई कुव्वत मुझे रोक रखी रखी थी और मजीद हैरत की बात यह थी कि मेरे ऊपर पानी का एक छींटा तक नहीं पड़ा था। हालाँकि मेरे चारों तरफ़ पानी की बौछारें गिर रही थी और छत पर पानी के रेले बह रहे थे। मैं एक बार फिर सर उठाकर ऊपर देखा, सफ़ेद बादल का वो टुकड़ा स्याह बादलों की तरफ़ इस तरह गिरा हुआ था जैसे कोई छोटी सी नाव समुद्र की तूफानी लहरों में फंस गई हो। स्याह बादलों से उठने वाली ऊँची लहरों से बार बार पटक रही थी। मेरे मुँह से बेख्तियार अल्लाह हू का नारा बुलंद हुआ और ये आवाज़ बिजली के कड़ाके की तरह आसमान की वसतों पर चारों तरफ़ फैलती चली गई। सफ़ेद अबर पारा भी जैसे संभल गया। अब वो लपक लपक कर अपने हरीफ यानी कि स्याह बादल पर हमलावर हो रहा था। तूफ़ान का ज़ोर टूट गया। हवा के झकड़ों की शिद्दत में भी बतदरीज कमी आती चली गई और मूसलाधार बारिश भी अचानक ही रुक गई थी।
स्याह बादल टुकड़े टुकड़े होकर बिखरने लगा और फिर चंद मिनट के बाद ही उसका नामो निशान तक मिट गया। आसमान की वसतों पर सितारे चमकते हुए नज़र आने लगे और फिर रुई के बादलों वाला वो छोटा सा सफ़ेद अबर पारा हवा के झोंकों पर तैर रहा था। उसे देखकर फतेहमंदी का एहसास होता था। मेरे होंठों पर बेख्तियार मुस्कुराहट आ गई और फिर दूसरे ही लम्हे में चौंक गया। सफ़ेद बादल का वो टुकड़ा एक इंसानी ह्योले की सूरत इख्तियार कर गया। आसमान पर दूर दूर तक उसका नाम निशान नहीं था। लगता था कि दूधियाई चांदनी ने इंसानी पैकर का रूप धार लिया हो। वो ह्योला तैरता हुआ तेज़ी से मेरी तरफ़ आने लगा और मुझसे चंद फुट के फासले पर रुक गया। मेरी होंठों पर मुस्कुराहट वाज़ेह होने लगी। वो ह्योला अगरचे वाज़ेह नहीं था, चेहरे के नक्श ज़ाहिर नज़र आ रहे थे, लेकिन मैं समझ गया था, वो नीलगिरी थी। मैं छत के कोने पर उस जगह बैठा हुआ था जहाँ दो तरफ़ के मुंडेर आपस में मिलती थी। इस तरह वहाँ एक चट्टान सी बन गई थी और नीलगिरी मुंडेर के दूसरी तरफ़ हवा में मुअल्लक खड़ी थी। वो तुम्हें रोकना चाहता है। कानों में रस घोलती हुई एक सरगोशियाना आवाज़ मेरी समाज से टकराई। इससे पहले कि वो तुम्हें मफलूज करके मुझ तक पहुँच जाए, तुम उसे आगे बढ़ने से रोक दो। वो कहाँ है? मैंने उसे होले की तरफ़ देखते हुए बोला, नीलगिरी की शिमाली चोटी और तेलुगु झील के दरमियान। पहाड़ों में बुद्धा की गोम्पो इबादत गाह है। नीलगिरी ने जवाब दिया, उस इबादत गाह तक पहुँचने का रास्ता बहुत ही कठिन और खतरनाक है। उसने इस जगह का इंतखाब इसलिए किया था कि कोई दूसरा उसे वहाँ तक ना पहुँच सके। लेकिन तुम्हारे पास शक्ति है, तुम वहाँ पहुँच सकते हो। वो चंद लम्हों को खामोश हुई, फिर बोली, उसे जा पर बैठे हुए चौदह दिन हो चुके हैं, छब्बीस रोज बाकी रह गए हैं। तुम्हें इसका जाब मुकम्मल होने से पहले उसे इबादत गाह से निकालना होगा। अगर उसका जाब मुकम्मल हो गया तो मैं समझ गया हूँ नीलगिरी। मैंने इसकी बात काट दी। इत्मीनान रखो, मैं तुम्हें किसी ऐसे शख्स की कैद में नहीं जाने दूँगा जो तुम्हें मोहरा बनाकर दुनिया पर तबाही नाजिल करना चाहता हो। तुम्हें बहुत जल्दी कुछ करना होगा। नीलगिरी बोली, जैसे जैसे दिन गुजरते जा रहे हैं, मेरे गिर हिसार मज़बूत होता जा रहा है। आज भी मैं बड़ी मुश्किल से हिसार तोड़कर यहाँ आई हूँ, क्योंकि उसे पता चल गया है कि तुमने भी अपना जॉब शुरू कर दिया है। वो तुम्हें रोकना चाहता है। अगर तुम पर इस बारिश का एक भी छींटा पड़ जाता तो तुम्हारा शरीर भस्म हो जाता। तुम्हें अपनी हिफाजत भी करनी होगी। वो तुम्हें रोकने के लिए हमले करता रहेगा। मैं अब जा रही हूँ। तुम्हें भी जल्द से जल्द यहाँ से रवाना हो जाना चाहिए। नीलगिरी का चांदनी में ढला हुआ हयोला आहिस्ता आहिस्ता फजा में बुलंद होने लगा। मैं इसे दूर हटते हुए देखता रहा। दूर, बहुत दूर, बाहर पहाड़ी baraf posh चोटी पर पहुंचकर वो होयला मेरे निगाहों से ओझल हो गया। मुझे हल्का सा झटका लगा जैसे किसी ने मेरे कंधे पर हाथ रखकर मुझे हिलाया हो। मैंने आँखें खोल दी, फिर इधर उधर देखने लगा। मेरे आसपास कोई नहीं था और फिर अचानक ही मैं चौंक गया। अभी कुछ देर पहले मैंने एक बहुत ही ज़बरदस्त तूफ़ान देखा था। मूसलाधार बारिश और तूफानी हवा के झक्कड़ दरख्त जड़ों से उखड़कर हवा में उड़ते हुए देखे थे।
लेकिन यहाँ पर तो कुछ भी नहीं था। दिन का मदन सा उजाला फैलने लगा। आसमान बिल्कुल साफ था और हर चीज मामूल के मुताबिक थी। ना तो कोई दरख्त जड़ से उखड़ा हुआ था और ना ही कोई सैलाबी पानी नजर आ रहा था। मैंने कोई ख्वाब नहीं देखा, वो सब कुछ मैंने जागती आंखों से देखा था। आसमान पर बादलों की वो झड़प, तूफान भादोबारा और नीलगिरी का हयोला, और फिर मुझे नीलगिरी की बातें याद आ गईं। गौतम बोश उस पुरसरार कुव्वतों के जरिए मुझे मेरी रियाजत से रोकना चाहता था, लेकिन नीलगिरी मेरी मदद को पहुंच गई थी। मेरे अंदर की शक्ति भी काम आई थी। आसमान पर होने वाली दो पुरसरार कुव्वतों की खौफनाक जंग और वो तूफान मेरे लिए था। दुनिया वालों का इससे कोई ताल्लुक नहीं था। नीलगिरी ने मुझे पैगाम दे दिया था कि गौतम बोश के जाब पर बैठे हुए चौदह दिन हो चुके हैं, सिर्फ छब्बीस दिन बाकी रह गए हैं। जाब मुकम्मल होने से पहले मुझे हर कीमत पर उस कदीम इबादत गाह से गौतम बोश को बाहर निकालना था। उसका जाब मुकम्मल होने की सूरत में नीलगिरी उसके कब्जे में चली जाती। इस वक्त नीलगिरी नेकी और भलाई की अलामत थी, लेकिन गौतम बोश के कब्जे में जाने के बाद यही नीलगिरी तबाही और बर्बादी की देवी बन जाती। मैंने एक बार फिर इधर उधर देखा। मशरकी उफक पर सफेदी बढ़ने लगी थी। मैंने अपनी रियाजत खत्म की और फिर उठकर कुछ देर छत पर टहलता रहा, फिर नीचे आ गया। छत पर नीचे आ जाने के लिए जीना मकान के अंदर से ही था, इसलिए मुझे नीचे आने में कोई दुश्वारी पेश नहीं आई। घर के अंदर गहरा सन्नाटा था, सब लोग सो रहे थे। मैं दबे कदम चलता हुआ अपने कमरे में आ गया, लेकिन जैसे ही मैं अपने कमरे के अंदर कदम रखा, ठठक कर रुक गया। धन्नो मेरे बिस्तर पर सो रही थी। नाइट बल्ब की नीलगो रोशनी में उसके चेहरे पर बच्चों जैसी मासूमियत थी। मैं चंद लम्हे उसकी तरफ देखता रहा, फिर बाहर आ गया और लाउंज में बैठकर सोफे पर लेट गया। नील की नीलगिरी की बातें अब भी मेरे दिमाग में हलचल सी मचाए हुए थी। मैंने हिमालय हिमालय में नीलगिरी की baraf posh चोटियों में जाने का फैसला कर लिया। ताहम गौतम बोश की जाब मुकम्मल होने से पहले मुझे उसे गोम्पू की बुद्ध इमारत से बाहर निकालना ही था। ये फैसला करने के बाद मैं अपने आप को बहुत ही पुरसकून महसूस करने लगा। फिर मेरी पलकें नींद के बोझ से झुकने लगीं। रात के नौ बजे थे। मैं इस वक्त त्रिवेदी मार्ग में सुपरमार्केट के करीब वाक़ एशिया होटल की लाबी में बैठा इंस्पेक्टर ब्रिंद्रा और इंस्पेक्टर आजम का इंतजार कर रहा था। मैंने दो घंटे पहले ही टेलीफोन पर उनसे यहाँ मुलाकात तय कर ली थी। नौ बजे का वादा था, लेकिन वो अभी तक नहीं पहुंचे थे। जब मैं तैयार होकर घर से निकल रहा था तो धन्नो और शोभा ने भी मेरे साथ आना चाहा था, लेकिन मैंने उन्हें मना कर दिया था। मेरे साथ जो पुरसरार वाकयात पेश आ रहे थे उनके बारे में शोभा किसी हद तक जानती थी। उसके सिवा और कोई ऐसी हस्ती नहीं थी जिसे कुछ भनक भी लगी हो। लेकिन अब मैंने इंस्पेक्टर ब्रेंद्रा और आजम हाँ को सूरत हाल से आगाह करने का फैसला कर लिया था, क्योंकि उनके ताउन के बगैर मैं अपनी मुहिम पर रवाना नहीं हो सकता था। होटल की लाबी में कई गैर मुल्की सयाह भी बैठे हुए थे। उनमें ज्यादातर यूरोपियन बाशिंदे थे। उनमें औरतें भी शामिल थी जिन्होंने मुख्तसर लिबास पहने हुए थे। सवा नौ बजे के करीब इंस्पेक्टर ब्रिंद्रा और आजम हाँ होटल के मरकजी दरवाजे से अंदर दाखिल हुए। वो दोनों सादा लिबास में थे। मैंने देखकर हाथ हिला दिया और वो सीधे मेरी तरफ आ गए। इंस्पेक्टर ब्रिंद्रा ने वेटर्स को बुलाकर कॉफी के लिए कह दिया और हम इधर उधर की बातें करने लगे। चंद मिनट के बाद कॉफी सर्व कर दी गई।
कोई खास बात? किस लिए बुलाया था तुमने? ब्रिंद्रा ने काफ़ी का मग उठाते हुए कहा, मैंने india जाने का इरादा फ़िलहाल मुलतवी कर दिया है और नीलगिरी की तरफ़ जाना चाहता हूँ। मैंने जवाब दिया, नीलगिरी? ब्रिंद्रा के लहजे में हैरत थी, तुम्हारा दिमाग तो नहीं खराब हो गया? हाँ यही समझ लो। मैंने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, मैंने कुछ बातें अब तक तुम दोनों से छुपाई हैं। इस ख्याल से कि तुम लोग मेरा मज़ाक ना उड़ाओ, लेकिन अब सूरत हाल ऐसी है कि गोया अब तुम इस मोड में हो कि तुम्हारा मज़ाक उड़ाया जाए। इंस्पेक्टर आजमा ने मुस्कुराते हुए मेरी बात काट दी। हाँ यही समझ लो। मैंने जवाब दिया और चंद लम्हों की खामोशी के बाद उन्हें रत्ना पार्क में मिलने वाले क्रिस्टल के टूटे हुए मुजस्मे से लेकर अब तक पेश आने वाले वाकयात से आगाह करने लगा। वो दोनों खामोशी और पूरी तवज्जो से मेरी बातें सुनते रहे। मैंने उन्हें यह भी बता दिया कि इस दौरान मुझ पर जो मुसीबतें नाजिल होती रहीं, उनमें गौतम बोश और उसके चेले पंडित धीराज का हाथ है। नीलगिरी बहुत ही महान शक्ति है, मैं आखिर में कह रहा था। गौतम बोश हर कीमत पर उसे हासिल करना चाहता है। उसने एक खास जॉब शुरू कर रखा है। अगर वो कामयाब हो गया तो तो कुछ नहीं होगा। ब्रिंद्रा ने हाथ उठाकर मेरी बात काट दी। हिंदियों दो देवमाला में इस इन पुरसरार कुव्वतों के बारे में मैंने बहुत पढ़ा सुना है और बहुत कुछ देखा भी है, लेकिन ऐसी बातों का यकीन नहीं किया। ये तो पंडितों, योगियों और सदाओं के धंधे हैं जो कुछ शोभे दिखाकर लोगों को बेवकूफ़ बनाते हैं। कोई पढ़ा लिखा और अक्लमंद आदमी ऐसी बातों पर यकीन नहीं रखता। मैं तो तुम्हें बहुत ही ज़हीन और अक्लमंद समझता था, लेकिन वो बात अधूरी छोड़कर उछल पड़ा। जब उससे यकीन न करने वाली बात की थी तो मैंने अपना काम शुरू कर दिया। मेरी नज़रें उसके हाथ पर मरकूज हो गई थी जिसमें उसने काफ़ी का मग पकड़ रखा था। मग उसके हाथ से छूट गया, लेकिन वो ज़मीन पर नहीं गिरा। हवा में तैरता हुआ आगे की तरफ़ जाने लगा। ब्रिंद्रा उछल कर खड़ा हो गया। वो चल में परेशान नज़रों से फिजा में मुअल्लक काफ़ी के मग को देखता रहा। फिर उसे पकड़ने के लिए हाथ आगे बढ़ा दिया, लेकिन मग हवा में तैरता हुआ काफ़ी आगे निकल गया। ब्रिंद्रा ने भी हाथ फैलाया और उसके पीछे लपका। लाबी में बहुत सारे लोग ये दिलचस्प और हैरान कुन मंजर देख रहे थे। ब्रिंद्रा पूरे हाला खाल में उस मग के पीछे भाग रहा था। जैसे ही वो मग को पकड़ने के लिए झपटता, मग आगे चल निकल जाता। ये सनसनी हेज मंजर देखकर बहुत सारे लोगों के चेहरे पर वहशत सी उभर आई थी। कई यूरोपियन औरतें तो खौफजदा होकर चीखें मारती वहाँ से भाग गई थी। वो मग हमारी मेज पर आकर टिक गया। ब्रिंद्रा ने मग को दोनों हाथों से इस तरह पकड़ ली जैसे उसे अंदेशा हो कि वो दोबारा न भाग जाए। वो खुद सोफे पर बैठा तो उसके चेहरे पर इंतहाई सनसनी के तासरात थे। मैंने तुम जैसे अक्लमंद आदमी को भी कभी कभी इस तरह फिजा में मुअल्लक किसी की चीज़ के पीछे भागते हुए नहीं देखा। मैंने उसके चेहरे पर देखते हुए मद्दम लहजे में कहा। ब्रिंद्रा का चेहरा खूनक हो रहा था। वो चंद लम्हों के लिए मेरी तरफ़ देखता रहा, फिर गहरा सांस लेते हुए उसने बोला, हम्म।
शायद बात उसकी समझ में आ गई थी और उसने हाथ मग से हटा लिए। बहुत सारे लोग अब हमारी तरफ देख रहे थे। तो ये तुम्हारी हरकत थी? brindra ने मुझे घूरते हुए कहा। हाँ, शायद तुम इसे मेरा शोबदा ही कहो, लेकिन वो सामने देखो उस अंग्रेज औरत को जो सीढ़ियों से उतर रही है। मैंने उसे आंख से इशारा किया। इसके साथ ही ये पार्ट अपने इख्तिताम को पहुंचा।